नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल अल्टिमेट नॉलिज पर दोस्तों आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते होंगे कि बृटेन में मुस्लिम आबादी बहुत बड़ी संख्या में रहती है एक अनुवान के अनुशार इस बात को कहा जाता है कि बृटेन के कुल आबादी में मुस्लिम आबादी लगभग 6 से लेकर के 7 प्रतीशत है लेकिन लंडन में मुस्लिम आबादी लगभग कुल आबादी की 15 से लेकर के 18 प्रतीशत के आसपास मानी जाती है आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते होंगे कि जहा जहां पर मुस्लिम आबादी अधिक होने लगती है और जहां जहां पर मुस्लिम लोगों की संख्या बढ़ने लगती है वहां पर दूसरे धर्म और दूसरे समुदाय के लोगों का जीना बहुत जादा मुश्किल हो जाता है मुस्लिम समाज हमेशा से ही पहले दूसरे देशों के अंदर शरण मांगता है लेकिन जब वहाँ पर इनकी आबादी बहुत अधिक हो जाती है तब ये वहाँ पर शरिया लौ मानने लगते हैं और इस बात को कहते हैं कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ इसलामिक कानून चलेगा आबादी बढ़ने के बाद ये लोग दूसरे धर्म और दूसरे संपदाय के लोगों को वहाँ से भगाना शुरू कर देते हैं और ऐसा ही कुछ बिटेन में होने लगा था जिसे बिटेन की जनता ने बहुत जल्दी महसूस कर लिया और बिटेन की जनता भारत के हिंदू की जनता ने इसलामिक गती विदियों के खिलाफ बिटेन के अंदर आंदोलन शुरू कर दिया है लगबख साथ लाग से भी जादा की भील ने बिटेन पार्लियामेंट के बाहर खड़े हो करके इस बात का विरोध किया कि लंडन के अंदर जो मुसलिम आवादी बढ़ रही है उसके साथ ही साथ बिटेन के अंदर मुसलिम आवादी को नियंतरित किया जाए वहाँ पर खड़े आंदोलन कारियों ने इस बात को खुले तोर पर कहा कि बिटेन हमारी जमीन है और हम बिटेन की जमीन पर किसी भी कीमत पर इसलामिक गतीविदियों को नहीं तो बढ़ने देंगे और नहीं इसलामिक गतीविदियों को यहां पर फनने फूलने देंगे ऐसा नहीं है कि बिटेन की सरकार या फिर बिटेन में लोग इस बात से अवगत नहीं थे कि यहां पर मुसलिम आवादी बहुत तेजी से बढ़ रही है लेकिन नजर अंदाजी के कारण मुसल समुदाय के लोगों के खिलाफ करांती छेड़ दी है और उन्होंने इस बात को कहा है कि वो बिटेन से पूरी तरह से इसलाम का अंत करेंगे और यहां पर जो मुसलिम आवादी बढ़ रही है उसे किसी भी तरह से नियंत्री किया जाएगा दोस्तों आप लोगों का बिटे